सभी दोस्तों का वेलकम करता हूँ। मैं सचिन आप सभी का। तो दोस्तों आज बात करेंगे गुलाब के ऊपर। तो गुलाब दोस्तों एक ऐसा प्लांट है जिसको उगाना बहुत ही मुश्किल होता है। तो दोस्तों गुलाब जैसे कि बताते हैं फूलों का राजा होता है, तो फूलों के राजा के एक अलग ही नखरे होते हैं। तो आपको याद रखना कि आप अपने घर पे अगर गुलाब लेकर आ रहे हैं तो उसको अलग से ही केयर देनी पड़ेगी। और प्लांटों में हम केयर दे ना दे, पर गुलाब को हमको डेली उसकी देखभाल करनी, तभी हम गुलाब उगा सकते हैं। तो पहली बात तो ये होगी। दूसरी बात ये है कि जब आप नर्सरी पे जाते हैं, आप बहुत अच्छा फ्लावर देख के गुलाब तो ले आते हैं, पर क्या होता है जब आप घर पे गुलाब लेकर आते हैं तो एक टाइम बाद तो उसका फूल गिर जाता है, और फूल गिरने के बाद उसमें क्या होता है कि पत्ते भी गिर जाते हैं, और पत्ते गिरने के बाद प्लांट आपका मर जाता है। फिर आप कहते हैं कि इंग्लिश रोज़ हम नहीं चला सकते, देसी गुलाब हमारे लिए सही, पर ऐसा दोस्तों नहीं है। आप जब भी इंग्लिश रोज़ नर्सरी से ला रहे हैं तो आप देख ले, आप प्लांट आपका बढ़िया प्लांट हो, आप बढ़िया प्लांट देख के ले आते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, प्लांट को आते ही घर पे किसी गमले में नहीं ट्रांसप्लांट करना, आपको एक महीना उस प्लांट को जैसे लाए थे वैसे ही रहने देना है। क्या होगा कि प्लांट के पत्ते गिर जाएँगे, फ्लावर जो था वो भी गिर जाएगा, फिर प्लांट नए सिरे से ग्रो होना शुरू हो जाएगा। जब नए नए पत्ते आ जाएं, जब आपके एक महीना बिता लेगा प्लांट, तो वो आपके क्लाइमेट के हिसाब से प्लांट ढर जाएगा। तो उसके बाद आपको क्या करना है कि गमला जो होता है, आपको मिट्टी का गमला लेना है। देख, देख सकते हैं ये मिट्टी का गमला है। तो मिट्टी के गमले में आपको गुलाब लगाना है। प्लास्टिक के गमले में अगर आप नए अभी गार्डन आपने स्टार्ट किया है किचन गार्डन, तो आप मिट्टी का गमला लें, प्लास्टिक के गमले ना लें। और आप मिट्टी के गमले में मिट्टी जो आप डाल रहे हैं उसमें थोड़ा रेत मिला लें, ताकि उसमें अगर आप एक्स्ट्रा पानी दे देते हैं तो पानी नीचे से ड्रेन आउट हो जाए। आपको ये काम करना। उसके बाद आपको गुलाब जो होता है उसको नहलाना बहुत पसंद है, तो आप गुलाब को डेली नहलाएं। अब नहलाना कब है ये भी एक कारण है। तो गुलाब देख सकते हैं आप कि गुलाब जब नहलाते तो इसके पत्तों पे पानी रहता है, देख सकते हैं आप। तो अगर आप गुलाब को शाम को नहला देते हैं तो ये पानी सूखेगा नहीं और ये फंगस का कारण बनता है। फंगस लगने से गुलाब हमारा मर जाता है। तो ये बहुत बड़ा कारण होता है गुलाब मरने का। दूसरी बात बता देते हैं कि आपको गुलाब को नहलाना है वो छः बजे से सुबह मॉर्निंग में छः बजे से आठ बजे के लगभग आप अपने गुलाब को पानी दें, उसे नहलाएं। और आपको जड़ों में पानी जब देना, जब मिट्टी पूरी तरह से सूख जाए तब आपको पानी देना, क्योंकि गुलाब दोस्तों ज़्यादा पानी नहीं माँगता है, इसको हल्की नमी चाहिए होती है।
और दोस्तों, गुलाब अच्छे से अगर आप पाना चाहते हैं कि आपका, आपने प्लांट लगा लिया, अच्छे से ग्रो हो रहा है, अब उस पर फ्लावरिंग लेनी है तो आप उसे हर हफ़्ते डीएपी सरसों खली एक चम्मच और आप एन पी के एक ले लीजिए, जो कि नाइन्टी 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 या ट्वेंटी ट्वेंटी ले लीजिए। इसको एक ग्राम एन पी के आप हर हफ़्ते इसमें जड़ में डालिए। आपको यहाँ इससे दूर डालना है, नहीं तो आपका ये जो है प्लांट गल जाएगा तो आपको दूर डालना है। दूर डालेंगे तो आपका प्लांट सही है, जड़ उसको मिल जाएगा फ़ूड जो आप डालेंगे। और आप बोन मील ले सकते हैं, अगर नहीं भी है तो कोई ज़रूरी नहीं है। मैं अपने प्लांट में यही सब चीज़ें डालता हूँ। और दोस्तों, फ्लावरिंग का एक टाइम होता है, ऐसा नहीं है कि आपका, ऐसा नहीं है दोस्तों कि आपका जो प्लांट है वो हमेशा फ्लावरिंग देता रहे। इसका भी एक टाइम होता है कि इसने एक बार फ्लावरिंग कर दी, फिर ये कुछ दिन रेस्ट करता है। रेस्ट करने के बाद फिर से ये एनर्जी इकट्ठी करता है, फिर से फ्लावरिंग करता है। तो यही दोस्तों तरीका है गुलाब लगाने का। तो आप जाइए नर्सरी से गुलाब ला सकते हो। गुलाब दोस्तों गर्मियों में ना लाएँ, मई जून की गर्मी में अगर आपको कोई गुलाब देता है तो गुलाब ना लें, क्योंकि मई जून में दोस्तों गर्मी इतनी रहती है और गुलाब को ठंडा मौसम पसंद होता है। और ज़्यादा ठंडा मौसम जो हो जाता है, जैसे आठ डिग्री चला जाता है तापमान, तो वो भी गुलाब के लिए अच्छा नहीं है। गुलाब को 20 डिग्री से 30 डिग्री का जो तापमान है वो बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेगा आपका गुलाब। और जहाँ 40-45 डिग्री जाएगा तापमान तो भी गुलाब परेशान हो जाता है और इसके फ्लावर का जो साइज़ है वो छोटा हो जाता है। तो दोस्तों गुलाब जो है कि सर्दियों का प्लांट है और ऐसा भी नहीं है कि ये एकदम ठंडे मौसम में चला जाए, आठ डिग्री तीन डिग्री ऐसे तापमान चला जाता है तो ये गुलाब के पत्ते झड़ जाएँगे और सारे जो कि गुलाब अपने आप को बचाने में लग जाता। तो आप ऐसा ना समझे कि मेरा गुलाब मर गया है। दोस्तों ये गुलाब अपने आप को बचाता है। उस बीच में आप इसको जो आप फीडिंग देते हैं, जो इसे खाना देते हैं वो ना दें, क्योंकि गुलाब पहले से परेशान रहता है। खाने की ज़रूरत गुलाब को जब होती है जब वो ग्रोथ करता रहता है। जब देखें आप ऐसे लाल पत्ते आपके प्लांट में निकल रहे हैं, नई ग्रोथ हो रही है, तो आप समझ जाइए कि आपका जो पौधा है वो खाना खाने के लिए तैयार है, तभी आप इसे फीडिंग इसकी दें। तो दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो एक लाइक कर दे और मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो इसे subscribe कर दे ताकि हमारी फैमिली और बड़ी हो सके और हम भी एक मिलियन पहुँच जाएँ। तो दोस्तों फिर मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, अपनी Gardening को एंजॉय करते रहिए।